मेनपूरी में एक इनिजी वेलफियर असोसियेशन के नितरत में अखिल भारतिय वैश्व एकता परिसत के रास्ट्री अध्यक्ष सुमन्त गुपता के आवाहन पर विशाल महरेली कायो जन किया गया जिसमें प्रदेश के कई जन पदों से आये पदाधिकारी शामिल हुए वही वैश्व एकता परिसत के मन्च पाय जिसकी जितनी भागिदारी उसकी उतनी हिस्सेदारी की तर्ज पर मौजूद जनसभा को संबोधित किया इस अफसर पर उतर प्रदेश में अपनी सत्ता कायम किये हुए बीजेपी सरकार पर निशाना साधा सुमन्त गुपता ने क आफ कीजिये महीश गुपता ने कहा कि बीजेपी सरकार वैश्व समाज के साथ है क्योंकि बीजेपी भारत माता की जय बोलती है और वैश्व समाज भी भारत माता की जय बोलते हैं मन में है हमारा बैस समाज विवा जोस और उसकी ज्यादा ज्यादा राजजीरी क्षेतु में हमारा आना हुआ है बैस समाज की चिंता भारजिंता पार्टी करती है समाजबादी पार्टी जब सरकार थी तो हमारे बैस समाज के साथ पूरी तरह से लूट खसोट और उनके बच्चों के अपरण और पूरी गुंडागर्दी होती थी तो मैं कह सकता हूँ आज भारजिंता पार्टी की जमाने में हमारा बैस समाज बिलकुल सुरक्षित है उसे कोई कश्च नहीं आज किसी की हिम्मत नहीं है हमारे बैस समाज के या ब्यवपारी समाज पर कोई भी कुछ कर सके तो मैं यह गज़ा हूँ राजनेतिक अदकार यात्रा लक्ष दोजार बाइस आज से प्रारम हो रही है जो उत्तर प्रदेश के विविन कोने से जाईगी इस यात्रा का मूल उद्देश मूल उद्देश बैस समाज के लोगों को राजनेतिक चीतना जागलत करना तदा बिधान सबा के चुनाओं में उनकी भागेदारी स्थापित हो और वे अधिक से अधिक संक्या में उनको टिकेट मिलें 403 विधान सबा छेतरों में से 106 विधान सबा छेतर वैश भाउले हैं हम लोगी मांग है कि उन इस्थानों पर बैस समाज के बंदूओं को टिकेट मिलें सबसे सबसे बड़े आशिर की बात तो यह है कि पूरे आगरा मंडल पूरे अलीगड मंडल में मात्र तीन विधाए आपके इटावा, औरया, साजापूर, फरकाबाद, कन्नोच, आपके कानपूर, कानपूर दियात में एक भी बैस समाज का बिधायक नहीं है इस बहुनाओं को दिश्टकत रखते हुए हमारा दबाव है भारती जनता पार्टी पर कथन भी है कि हमारे लोगों को टिकेट द इट